हाय मेरे प्यारे व्यूअर्स, तो welcome back my YouTube channel cooking with Meezan. तो फ्रेंड फिर से एक नई recipe है जो बहुत ही ज़्यादा लाजवाब, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। तो चलिए हम इस recipe को बनाते हैं, आपके साथ भी इस recipe को शेयर करते हैं। तो प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ लिया है बोनलेस फ़िश, जिसे मैंने फिंगर शेप में कटिंग कर करवा लिया था, यानी इसे हम इस recipe को फिंगर fish fry बोलते हैं। तो इसे मैंने फिंगर शेप में कटिंग करवा लिया था और अब इसमें इसे अच्छे से मैंने वॉश कर लिया था। वो अच्छे से इसे वॉश कर लें ताकि इसमें स्मेल भी कोई ना आए। अब इसमें मैंने दो टीस्पून सॉल्ट ऐड किया, उसके साथ साथ मैंने दो table spoon black pepper powder यानी काली मिर्च ऐड किया। फिर साथ ही साथ मैंने दो table spoon red chilli flakes add करेंगे। आप चाहें तो red red chilli powder use कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ रेड चिली फ्लेक्स यूज़ कर रहे हैं जिससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाला है। साथ ही साथ हमने यहाँ दो टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर यूज़ किया। उसके साथ मैंने यहाँ दो टेबल स्पून के करीब कलर फूड ऐड किया, फूड कलर ऐड किया। और अब इन सबको हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स। अब यहाँ हम ऐड करेंगे तकरीबन दो टीस्पून के करीब विनेगर, वाइट विनेगर का यूज़ करेंगे हम यहाँ। अब हमने ऐड किया है दो टीस्पून के करीब अरारोट। अरारोट से इसकी बाइंडिंग बहुत अच्छी होती है और क्रिस्पी भी बहुत अच्छा होता है। तो हमने दो टेबल स्पून के करीब अरारोट ऐड किया है और इन्हें हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स। इसकी कोटिंग अच्छे से होनी चाहिए तभी इस recipe का जो टेस्ट है बहुत ज़बरदस्त आता है। साथ ही साथ हम यहाँ ऐड करेंगे राइस फ्लोर। राइस फ्लोर अगर आपके पास नहीं है तो आप घर के नॉर्मल चावल को वॉश करके धूप में सुखा के ग्राइंडर जार में एक पाउडर फॉर्म में बना सकते हैं, तो आसानी से बन जाता है घर पे राइस फ्लोर। तो उसके लिए हमने यहाँ टू के जी फ़िश के लिए चार एग लिए हैं जिसे तोड़ लिया है। इसमें हमने half teaspoon red chilli powder, half teaspoon मैंने सॉल्ट ऐड किया है और इन सबको मिक्स करके इस मिक्सचर को मैं यूज़ करूँगी फ़िश में। इससे बाइंडिंग बहुत अच्छी होती है, यानी जब हम फ़िश को फ्राई करते हैं तो जो उसके मसाले होते हैं वो छूटते नहीं हैं। तो हाँ, हम इसे डाल देंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स करके देंगे। इन सबको डालने के बाद आपको लग रहा है कि हमारी फ़िश अच्छे से कोट नहीं हो सकी है, तो उसके लिए हम यहाँ दो टेबल स्पून के करीब बेसन यूज़ करेंगे। तो अब यहाँ हम थोड़ा से बेसन भी यूज़ कर लेंगे और इन सबको मिक्स करके हम टू आवर्स के लिए इसे ऐसे छोड़ देंगे ताकि सब एक दूसरे में अच्छे से मिक्स हो जाए।
तो यहाँ हमने दो टेबल स्पून के लिए बेसन यूज़ किया है और इसे हम फ्रीज़ में दो घंटे के लिए छोड़ देंगे। आफ्टर टू आवर्स के बाद हम इसे बाहर निकालेंगे और इसे डीप फ्राई करेंगे। डीप फ्राई जो है हमारी जो गैस की फ्लेम होगी वो हाई होगी, लो नहीं होगी, हाई फ्लेम पर करेंगे। और जब फ़िश को डालेंगे बिल्कुल भी टच नहीं करना है, ये खुद ब खुद छोड़ना स्टार्ट कर देगी। इस तरह चारों तरफ पलट के हम इसे फ्राई कर लेंगे और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही मज़ेदार बन के रेडी होती है। तो आपको मेरी recipe कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thanks for watching.